एक और दोस्त आगे यह रहा एक चोर तिल्ली में था यही चोर मजार में यही पकड़ा यह ता आज चोर करते हैं यही वाला यही वाला वाच पानी सब्सक्राइब ले लेता हूं तो हमने तीखा भी हैटम ले लिया गाइस चना वगएरा पकोड़ी समोसा सब तो हमने आसर का नमाज बर्यातु वाली मजीद में पड़ा लिया गाइस थोड़ा लेट हो गया वाट्सप गाइस विल्कम टू माइनू ब्लाउग तो हम लो यह रहा बर्यादुट पहाड जो मैंने पहले आया था जीम के साब में दिखाया था आप लगों को पिछले वाले ब्लॉग में तो चलिए चलते हैं और हमारे साथ बहुं सारे दोस्त है जैसे की रहा चुका है डाइटर बॉई जाइचर और मैं कैमरामेन उर्ष सक्रान एम अधिर है और दो बन्दा उधर भी है तो चलिए चलते हैं बहुत मुसक्कत साथ है अफ्रीका के जंगल में हम लोग आते हुए आज अफ्रीका के जंगल में हम रोजा कौफतारी को करेंगे हंजाम मकसद में शीन देख सकते हैं यह ब्लॉग कैसा लगेगा जरूर बताना औ और लाइक और सब्सक्राइब जरूर करते जाना कर दीजेगा काई बहुत दूसलिक है पकर दीजेगा अर बतत क्या है आप लोग का चोर जोर से बोल के लोगों को स्कीमें बता देगे मेरे एक और दोस्ता गई यह रहा एक चोर कजब बेज़ती है तो वह बंदा नहीं आया गाइस चड़ने के डर से देखिए हम लोग चड़ रहे हैं उसको बेकु बनानेगी है अब गदिस्तान के पाड़ में नुकसान हम तो चड़ जाएंगे बिना सहारा का देखिए देख सकते हैं नहीं आया चड़ने कड़ से रोज देखिए कैसा रहा हम लोगों का इफतार का सीन सब सोच समझ कि आपे गाइस हम लोग तो हम लोग आज जोहर जोरकण पढ़ने निकले वाले शात्रों को राजनिकी से दूर रहना चाहिए जोरकण वालों सपोर्ट करना जारी रखो देखिए यहां का सीन देख सकते हैं वर्यादू भाल का सीन हम लोग इफतार करने के लिए यहां पहुंच चुके बस फल्फरूट अभी काटना है और सजाना इफतार के लिए तो चलिए सुरू करते हैं जलते देखते हैं कितना काम हो चुका है गाई इतना ही फॉल पर देना पड़ रहा इसका जीम वाला पुराना वाला देख सकते हैं वहीं है बगल में जो पीछले हम लोग ब्लॉक मनाए थे याद है नहीं और जीम को नाम से है जो कि आपको छोड़ा तो लाओ उमर के पास ह आए जोड़ कीजिए और और सब को एक तरफ से अब तो साथ बोल दे बॉल दे नाजीन रोजातो लगी बाग रहा है पादी एक बतलपी गिया अधर देखिये सचाए यह रोज़ेदार है यह क्या है डाइट का वज़े से ने रोजातो लग गिया क्या सीन है गाईज तो एक पपिता इन लोगों के नाम भी कर देता हूं बस एक ही था सबसे उपर जाना पॉसिबल नहीं रहा इसलिए नहीं जा पाया आईए और आगे चल कर देखते है क्या नजारा यहां का और यह लोग इफ्तार के तयारी करते हुए तो एक कि तो इफ्तार में अभी वक्त है तो हम लोग सेलफी कि कर वा लेते है ज्हारकंड के छपरिय लोग पीछे हैं मैं आरहे देख सकते हैं कैसे भौच दे रहे है तो सजाया जा रहा है एक कई तो जनता माफ नहीं करेगी अच्छा रहा इफ्तार पाटी को हमारे तरफ से आपकरी इफ्तार का अब यातु पाहड में लोग पर्स टाइम आम लोग कभी पिक्निक जैसा इफ्तार करने आया है लाइब में तो मैंने पहली बार किया अब यह लोग का नहीं पता तो अब लोगों का इफ्तार हो चुका है अभी भी हम लोग पाहड में सब सारह समान पैक करके अब जाना है और आप लोगों को यहां का भीउस दिखाना था यह देखिए जैसा कि वरियातु पाहड से हम लोग कैसा यहां करना जा रहा है जो देख पा रहे है पिर से इसको खोटो किचाने का भूत सवार हो गया और मुझे भी थोड़ा सा देखा तो अच्छा लगा तो मैं तो मैं भी क्लिक करवा लिया और फिर उसके बाद हम लोग निकल पड़े होगा हम लोग उतरने के लिए बहुत डर रहे गाइस अंदेरा में कभी उतरे नहीं है पहाड में इस देख ये गुफा से आ रहा है तो उतरी गया ज्यादा उपर हम लोग नहीं गई थी गाइस पहाड की बस बगली में थे जैसा कि आप लोग नजारा देखे होंगे तो यह रहा इस साथ अपरिका का तो नहीं है लेकिन जारकंड का जरूर है जारकंड वाले लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर देना तो अपर यह यह ब्लाइब लाइब ले लेंगे इस साल इपतार बोग अच्छा रहा हम लोग फिर नेक्स डियर कभी करेंगे गाइस खुदा आफिकर यह ब्लोग करेंगे गाइस खुदा अट्छा थीग है समझ गया अजा एक और वाना अरे पीखे छुट गया ता पिर मिलेंगे नेज ब्लोग में गाइस तब तक के लिए बाई टेक केर स्यू सून और यह वाला ब्लोग कैसा लगा कमेंट सेक्शन में जरूर बताना और बेल आइकन पुरिश चाहिए और सब्सक्राइब करना और सब्सक्राइब करना इफतार खुलने के बाद मैं रोड की जो भीड है वह आप देख सकते हैं परस दिखाता पूरा तूर ब्लोग को देखा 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 इस तर खुलने के बाद का इस कितनी भीड है यहां रोड की वेड़ी लंजान के जावरान बिग थैंक यू पर बिंग हीर बहुत बहुत धन्यवाद बहुत झाल